Hello guys, investment Gyan channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी एक बार पैसा जमा करके अपनी मंथली इनकम जनरेट करना चाहते हैं तो इसके लिए वैसे तो कई सारी स्कीम्स हैं, लेकिन अगर आप Mutual Fund के अंदर एक बार पैसा निवेश करके अपनी मंथली इनकम जनरेट करते हैं तो वहाँ आपको दो बेनिफिट्स एक साथ देखने को मिलते हैं। पहला कि आपको मंथली इनकम भी आती रहती है और दूसरा आपके पैसे में बढ़ोतरी भी होती रहती है जो पैसा आप एकमुश्त जमा करते हैं। Mutual Fund के अंदर तीन तरह के ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। आप चाहें तो मंथली बेसिस पर एसआईपी कर सकते हैं, दूसरे नंबर पर आप एक साथ पैसा जमा करके भी छोड़ सकते हैं और तीसरा Mutual Fund के अंदर आप एक साथ पैसे जमा करके हर महीने फिक्स इनकम भी जनरेट कर सकते हैं। Mutual Fund में इस प्रोसेस को एसडब्ल्यूपी यानी कि सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान कहा जाता है। तो सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान के लिए हमें कुछ एक बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है, जैसे एक सही फंड की हमें सिलेक्शन करनी होती है, कितने पैसे पर हमें कितना विड्रॉवल लगाना चाहिए, ये कुछ एक इम्पोर्टेंट बातें हैं जो मैं अभी आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। एक Mutual Fund है, सबसे पहले हम एक सही Mutual Fund का चुनाव करते हैं। तो जब भी आप एसडब्ल्यूपी यानी सिस्टमेटिक विड्रॉवल प्लान लगाते हैं, यानी मंथली इनकम जनरेट कराना चाहते हैं Mutual Fund से, तो उस समय आपको ध्यान रखना है कि आपको Mutual Fund या तो लार्ज कैप कैटेगरी का चुनना है या फिर ब्लू चिप कैटेगरी का Mutual Fund चुनना है या इंडेक्स फंड होना चाहिए, क्योंकि ये वो फंड होते हैं जिनके अंदर वॉलेटिलिटी बहुत कम होती है, यानी मार्केट अगर डाउन भी जाती है तो आपके पैसे पर कोई ख़ास इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। अब मान लीजिए हम एक Mutual Fund चुन लेते हैं जिसका नाम है SBI large and mid cap fund. SBI large and mid cap fund की अगर हम खास बात देखें तो ओवरऑल जब से ये फंड शुरू हुआ है तब से लेकर आज तक, यानी पिछले 10 साल से भी पुराना ये फंड है, तब से लेकर आज तक इसने 16.10% के रिटर्न्स को मेंटेन किया है। पिछले 5 साल के भी इसके रिटर्न 13.58% के हैं और पिछले 3 साल के तो इसके रिटर्न 35.96% के इसने प्रोवाइड कराए हैं। पिछले एक साल में 4.35% के रिटर्न्स दिए हैं। और दोस्तों अगर हम बात करें पिछले एक महीने में इसने निगेटिव के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। अब मान लीजिए हम इसी फंड को चुन लेते हैं। इस फंड के अंदर आपने सपोज एसडब्ल्यूपी के लिए आप मिनिमम फाइव हज़ार, फाइव थाउजेंड रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और मैक्सिमम जितना आपका बजट हो आप उस हिसाब से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सपोज़ आपने 5 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो 5 लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट पर आपको ये ध्यान देना है कि आपको विड्रॉवल कितना लगाना है, यानी मंथली इनकम आपको कितनी जनरेट करानी है। तो आप मैक्सिमम 8% का विड्रॉवल लगाएंगे। 8% कितना होता है? पाँच हज़ार, पाँच लाख रुपए का point eight percent, point eight percent कितना होता है? सिर्फ 4,000 रुपये। तो हम 4,000 रुपये का विड्रॉवल लगा देते हैं। आपको दो इम्पोर्टेंट बातें, पहली आपको फंड का सिलेक्शन और दूसरा जो भी पैसा आप इन्वेस्ट कर रहे हैं और विड्रॉवल आपको कितना लगाना है, टोटल इन्वेस्टेड पैसे का 0.8% ही आपको विड्रॉवल लगाना है।
यानी कि अगर आप एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको आठ सौ रुपये प्रति मंथ का विड्रॉवल लगाना है। अगर आप दो लाख रुपए कर रहे हैं तो आपको सोलह सौ रुपये प्रति मंथ का विड्रॉवल लगाना है। तो मान लीजिए मैंने पाँच लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया, पॉइंट एट परसेंट के हिसाब से चार हज़ार रुपये का हमने विड्रॉवल लगाया। अब अगर ये फंड जो इसके तीन साल, पाँच साल और ओवरऑल के जो एवरेज रिटर्न है थर्टीन परसेंट, हम यही रिटर्न्स एक्सपेक्ट करके चलते हैं, थर्टीन परसेंट के भी ये अगर हमें रिटर्न्स दे देता है तो अगले पाँच साल तक अगर ये थर्टीन परसेंट के रिटर्न प्रोवाइड कराता है तो हमारा पाँच लाख रुपए बढ़कर पाँच लाख बानवे हज़ार रुपये हो जाएगा और दो लाख उनतालीस हज़ार रुपये का हम विड्रॉवल भी इसके अंदर से यानी मंथली इनकम भी जनरेट कर चुके होंगे। ठीक है, अब इसी प्रोसेस को अगर हम मान लीजिए बीस साल तक चलाते हैं तो बीस साल के टाइम पीरियड में दोस्तों जो टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट हुआ वो पाँच लाख का ही था, लेकिन जो विड्रॉवल हमने कर लिया है उन चार हज़ार रुपये के हिसाब से वो नौ लाख साठ हज़ार रुपये के आसपास होगा और हमारे जो पाँच लाख रुपए थे वे भी बढ़कर सोलह लाख पचास हज़ार रुपये हो चुके होंगे। ठीक है, अब इसी तरह से दोस्तों अगर आप मान लीजिए पंद्रह लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो आप बारह हज़ार रुपये का विड्रॉवल लगा सकते हैं। तो बारह हज़ार रुपये के विड्रॉवल पर पंद्रह लाख रुपए हमारा बढ़कर उनचास लाख रुपए हो जाएगा और अट्ठाईस लाख अस्सी हज़ार रुपये के हमें दोस्तों हम मंथली इनकम यानी कि जनरेट कर चुके होंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जितना ज़्यादा ये थर्टीन परसेंट से ऊपर के रिटर्न्स प्रोवाइड कराएगा तो उतना ही जो पैसा बढ़ेगा वो हमारे मूलधन में यानी कि जो हमारा पाँच लाख रुपए है या पंद्रह लाख रुपए है, जो भी हम पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं उसमें ऐड होता चला जाएगा। ठीक है, तो आपको दोस्तों तीन बातों का ध्यान रखना है। एक तो आपको Mutual Fund का सिलेक्शन जो करना है वो कम वोलेटिलिटी वाला Mutual Fund चुनना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आपको दोस्तों अपने टोटल इन्वेस्टमेंट का सिर्फ पॉइंट एट परसेंट या मैक्सिमम वन परसेंट ही आपको विड्रॉवल के रूप में लगाना है। ठीक है, अब ये सारा प्रोसेस हम कैसे कर सकते हैं, इसके लिए आप चाहें तो जिस भी Mutual Fund को आप सेलेक्ट कर रहे हैं, जैसे मैंने यहाँ पर SBI का Mutual Fund लिया है, SBI large and mid cap fund. आप अगर चाहें तो SBI की ऑफिशियल वेबसाइट से भी SWP को सेलेक्ट कर सकते हैं, या आप अगर चाहें SIP आप करना चाहते हैं, लमसम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो फिर आप Paytm Money द्वारा या फिर अपना डीमैट अकाउंट ओपन करके ज़ीरोधा के अंदर या एंजल वन के अंदर इस पूरे प्रोसेस को कर सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अगर आपका अकाउंट नहीं है तो पहले आपको अकाउंट ओपन करना होगा और उसके बाद में आप चाहे मंथली इनकम के रूप में SWP सेलेक्ट करें या फिर लमसम इन्वेस्टमेंट करके छोड़ें या फिर आप दोस्तों SIP करें, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। धन्यवाद।